ग्रेविटी या डेटा का सेंटर, उसको सेंट्रल टेंडेंसी बोलते हैं, यानी कि डेटा किस एक पॉइंट की तरफ टेंड करता है, जाता है। अब अगर सेंट्रल टेंडेंसी एक पॉइंट है तो वो जितना पॉइंट लेफ्ट साइड पे और राइट साइड पे डेटा इकट्ठा हुआ है, इसको हम dispersion बोलते हैं। यानी कि dispersion या स्प्रेड या variability जो है, ये तीनों एक ही चीज़ के नाम है। डेटा कितना आगे और पीछे मूव कर रहा है या जितना डेटा आपके पास पड़ा हुआ है वो सेंटर से कितने दूर तक है, ठीक है। इसको मिसाल ऐसे ही है कि जैसे सेंटर ऑफ the data आपका हार्ट है ना, तो dispersion उसकी हार्ट बीट है। सो आपको दोनों चीज़ें साइड बाय साइड लेके चलनी होती हैं। अब मैं आपको दोनों चीज़ों को कॉन्सेप्ट समझाता हूँ कि कैसे हम सेंटर ऑफ डेटा और variability को देखते हैं। Variability के लिए मैं एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे पहले लिखता हूँ और फिर हम इसकी तरफ मूव करते हैं, variability को समझते हैं कि variability often referred to as dispersion, ठीक है, dispersion भी और इसको स्प्रेड भी बोलते हैं, is the heart beat of a data set. यानी कि आपको पता है ना, दिल जब धक धक करता है, राइट साइड पे भी जाता है, लेफ्ट, इस तरीके से मूव करता है, इस तरीके से, और इसी वजह से तो आपके पास वो आती है ना धड़कन, ठीक है, सेंटर से राइट और लेफ्ट। और डेटा सेंटर पॉइंट से कितना राइट जा रहा है, कितना लेफ्ट जा रहा है, अगर आप हॉरिजॉन्टल देखते हैं लाइक दिस, तो कितना ऊपर जा रहा है, कितना नीचे जा रहा है, इसको हम dispersion बोलते हैं, ठीक है, dispersion या variability. Variability का मतलब है ये तो सेंटर है, डेटा कितना फैला हुआ है लो से मैक्सिमम तक, यानी कि मिनिमम पॉइंट से मैक्सिमम पॉइंट तक कितना फैला हुआ है। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक एग्जांपल दी है जो पहले भी हम देख चुके हैं, दस कॉमा बीस कॉमा तीस, इसका जो मीन आया था हमारे पास, अगर आप गौर करें तो सिक्सटी बाई थ्री इसका ट्वेंटी मीन था, ठीक है, ये तो हो गया सेंटर। अब इसका लेफ्ट साइड पे कितना डेटा है और राइट पे कितना है। सो जो लेफ्ट साइड होती है, अगर हम इसको हॉरिजॉन्टल कॉन्टेक्स्ट में देखें तो इसको बोलते हैं minimum data point, left extreme को। राइट साइड पे जो एक्सट्रीम होती है डेटा की, उसको बोलते हैं मैक्सिमम डेटा पॉइंट, ठीक है। और अगर लेफ्ट देखें तो हमारे पास दस ही है, यानी कि यहाँ पे दस आएगा, यहाँ पे तीस आएगा, एंड बीस जो है हमारा सेंटर है, साइडों पे स्प्रेड है, ठीक है, ये इसको बोलते हैं variability. अब variability जो है, अगर हम गौर करें तो ये क्या करती है, it measures how much individual data points differ from each other and from the central tendency.
यानी कि ये जो 10 है 30 से कितना फ़र्क में है और 20 से कितना फ़र्क में है, यानी कि अपने अलावा ये सेंटर और बाकी डेटा पॉइंट से कितना फ़र्क में पड़ा हुआ है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम सेंट्रल टेंडेंसी एंड dispersion, इन दोनों कॉन्सेप्ट्स को। अच्छा, लाइक द मीन और मीडियन जो हमने देखा, imagine a world where everyone thinks, act and looks the same, pretty much boring, right? So हम क्या करते हैं, well variability is the statistical counterpart that celebrate the differences in our data world. यानी कि डेटा के अंदर जो छोटे-छोटे डिफरेंसेस हैं ना, उनको हम variability बोलते हैं। आपको मिसाल देता हूँ, ये हमारे पास एक चेहरा होता है एक इंसान का, गर्दन होती है, कंधे हो गए, बाजू हो गए, I am just drawing something, बाजू हो गए, ठीक है, और ये आगे जी टांगे, ठीक है। सो यूजुअली एक इंसान जो है इस तरीके से नज़र आता है, ठीक है। अब आप खुद सोचें, बाकी सारी बातें, आंखें उंखें भी हैं, नाक भी है, स्माइली फेस भी दे देते हैं, कान भी दे देते हैं, बाल भी दे देते हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि अगर सारे के सारे नैन नक्श एक जैसे ही होते तो फिर मज़ा ना ना आता, हर एक चीज़ बोरिंग होती, फिर तो हम कह सकते हैं क्राइम कर देता तो हर किसी को कोई ना कोई पकड़ के ले जाता, तो हमें पता ही ना लगता कि डाइवर्सिटी क्या है, छोटी छोटी खसूसियात क्या हैं। इसका मतलब ये हुआ कि as an as a human being हम सभी जो हैं बेसिकली ह्यूमन्स हैं, लेकिन ये चीज़ हमें ख़ास नहीं बना रही कि हम सब इंसान हैं। जो चीज़ हमें ख़ास बना रही है वो इंसानों में डाइवर्सिटी है, डाइवर्सिटी इन ह्यूमन बींग्स। जैसा कि कोई बड़े कद का है, कोई फास्ट है, कोई स्लो है, कोई अच्छा काम करता है, कोई ज़हीन है, कोई डल है, लेकिन ऑन द अदर साइड कोई बिजनेसमैन है, कोई साइंटिस्ट है। जो दुनिया का निज़ाम है वो डाइवर्सिटी की बेस पे है। और इसी तरीके से अगर आपका डेटा एक सेंटर पे ही रहता, यानी कि एक लाइन पे ही रहता, उसका मज़ा ना होता, उसकी डाइवर्सिटी ना होती। क्योंकि आपका डेटा डिस्पर्स कर रहा है लेफ़्ट साइड पे भी और राइट साइड पे भी, इस वजह से उस हर डेटा का अपना फ़र्क है। यानी कि अगर मैं कोई डेटा कलेक्ट करता हूँ किसी एक पॉइंट में वो डिफरेंट होगा, ऑन द अदर साइड अगर कोई गूगल डेटा कलेक्ट करता है वो डिफरेंट होगा। सो इसी वजह से डेटा के dispersion, डेटा के सेंटर पॉइंट और डेटा मिनिमम कितना है, मैक्सिमम कितना है, मीन क्या है, मॉड क्या है, कौन सा नाम है डेटा का, डेटा टाइप कौन सी है। कोई भी बंदा दुनिया में जब रिसर्च करता है वो अपना अलग डेटा रखता है। डेटा कभी भी सेम नहीं होता अनटिल अनलेस आप कॉपी करने बैठ जाएं, ठीक है। मिसाल के तौर पे जब हमने पहले भी देखा कि अगर मैं अपनी हाइट मेजर करता हूँ और फिर से मैं उसी इंस्ट्रूमेंट से अपनी हाइट मेजर करता हूँ तो sometimes I will get an error, जो रैंडमाइजेशन होती है। इसी तरीके से जो डेटा के अंदर जब भी कोई डेटा बंदा कलेक्ट करता है तो उसमें dispersion आता है। सही है जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। सो यही वजह है कि जब आप मीन, मीडियन और मॉड को देखते हैं, साथ में dispersion या स्प्रेड को देखना भी बहुत ज़रूरी है। अब रीज़न क्या है? रीज़न उसकी एक है कि लोग सिर्फ मीन को सोचते हैं। आप में से कितने लोग हैं जो आज तक सिर्फ मीन्स को देखते रहे हैं या एवरेज को देखते रहे हैं, dispersion को देखा ही नहीं उन्होंने कि dispersion क्या कहती है। ठीक है, इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ। अब मेरे पास ये एक लड़कियों का डेटा है, से फॉर एग्जांपल ये फीमेल्स का डेटा है। अब आपको दिखाता हूँ कि मीन तो मैटर करता ही है, लेकिन dispersion भी मैटर करती है। मेरे पास ये फीमेल्स का डेटा है, फीमेल्स, और ये जो ब्लू वाला डेटा है ये मेल्स का डेटा हो गया। ठीक है, ये वाला डेटा मेल्स का हो गया। ठीक है, अब हाइट मैं लिखता हूँ दोनों की। फीमेल्स की हाइट जो है वो पाँच फीट है और मेल्स की हाइट जो है वो है जनाब आप क्या लें फाइव फीट दस इंच ऑन एन एवरेज। ठीक है, अब आप अगर गौर करें पाँच और पाँच फीट दस इंच में अच्छा खासा फ़र्क है। कितना फ़र्क है जी? दस इंच का फ़र्क है। ठीक है, पाँच फीट दस इंचेस माइनस पाँच फीट, तो इसमें हमारे पास दस इंचेस बचते हैं, दस इंच का फ़र्क है। But on the other side ये सिर्फ हम एक पॉइंट को देख रहे हैं, ये हम एवरेज को देख रहे हैं, सिर्फ मीन को देख रहे हैं, यानी कि एक्स बार को देख रहे हैं, इसका भी और इसका भी। अब अगर आप गौर करें ये दोनों मीन्स, ये दोनों मीन्स जो हैं, बल्कि इसको मैं, ये हो गया मेल्स का मीन और वो फीमेल का मीन, इन दोनों में तो फ़र्क है, लेकिन हम देखते हैं अगर हम दोनों को ड्रॉ करें एक ही लाइन के ऊपर, दोनों को अगर हम ड्रॉ करें, so it would be like this. ये हो गया पाँच फीट इनकी जो सेंटर डेटा पॉइंट आता है। फिर हम आगे देखते हैं मेल्स को, it would be something like this. ये आ गया जी मेल का डेटा पॉइंट और ये आ गया जी फाइव फीट टेन इंचेस। आपने देखा कि यहाँ से यहाँ तक दस इंचेस तो है, लेकिन कुछ फीमेल्स की हाइट ज़्यादा है, ठीक है, और यहाँ पे मेल्स की हाइट भी उतनी है, जितनी फीमेल्स की है उतनी मेल्स की हाइट भी है। सो इसका मतलब there are few data points जिनमें फ़र्क ही कोई नहीं है, यानी कि लड़कियों की हाइट भी ज़्यादा है और लड़कों की हाइट भी ज़्यादा है। ख़ास तौर पे ये जो शेडेड रीजन है मैं आपको दिखा रहा हूँ ब्लू वाला, ठीक है, यहाँ पे लड़कियों की हाइट भी उतनी है और लड़कों की भी हाइट उतनी है। सो द थिंग इज, हम अब कैसे पता लगाएंगे कि ये दोनों फ़र्क में हैं कि नहीं, ठीक है। उसको देखने के लिए हमारे पास स्प्रेड को समझना ज़रूरी है या variability को समझना ज़रूरी है। सिर्फ एक मीन की बेस पे आप नहीं कह सकते दोनों में फ़र्क है, ठीक है। क्यों? क्योंकि काफ़ी एक तादाद है लड़कियों की जिनकी हाइट लड़कों से बहुत डिफर करती है, लेकिन कुछ ऐसी हैं जो माशाल्लाह लड़कों से भी ऊपर निकली हुई होती हैं। So this is why we need to understand कि स्प्रेड क्या है, variability क्या है। क्यों? क्योंकि सिर्फ मीन हमें नहीं बताता कि दो चीज़ें फ़र्क में हैं, स्प्रेड भी हमें बताता है। पहली चीज़ तो ये, we need to think beyond average. Average या मीन से हमें बियॉन्ड सोचना है, बियॉन्ड एवरेज हमें सोचना है।
सेकंड चीज़ जो है हमारे पास, हमें ये भी सोचना है कि डेटा स्प्रेड जो है ये एक हार्ट बीट है डेटा की। Spread is the heart beat of data. और डेटा का मकसद ख़त्म हो जाएगा, वो डेटा जाता रहेगा अगर उसकी हार्ट बीट आप ना स्टडी करें या हार्ट बीट रुक जाए, एक जगह पे रहे, मिसाल के तौर पे उसका स्प्रेड ना हो, वो सेंटर में आ जाए। थर्ड थिंग इज़ कि डिसीजन मेकिंग के अंदर स्प्रेड बहुत ज़्यादा चलता है, यानी कि variability बहुत ज़्यादा चलती है, ठीक है। अब ये क्यों होता है, किस वजह से होता है, मैं भी आपको बताता हूँ। <coughs> इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, ये एक सेंटर है ना अगर, तो स्प्रेड का मतलब ये है कि डेटा का डांस राइट साइड पे भी और लेफ्ट साइड पे भी, ये जो डांस है डेटा का या डेटा जिस तरीके से उछल कूद करता है राइट और लेफ्ट साइड पे, ये हमें बताता है कि हमारे पास क्या मिनिमम पॉइंट है, क्या हमारे पास मैक्सिमम पॉइंट है, ठीक है। तो पहली चीज़ तो ये कि जहाँ पे ये डेटा स्टार्ट हो रहा है और जहाँ पे ख़त्म हो रहा है, ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहली चीज़ ये, सेंटर तो इम्पोर्टेंट है ही। अब हमारे पास तीसरी चीज़, दो चीज़ें क्या आ गई हैं। पहले था हमारे पास सेंटर, जिसको हम सेंटर टेंडेंसी बोलते थे, सॉरी, फिर हमारे पास आ गया जी मिनिमम या लोअर पॉइंट, इसको मैं मिनिमम लिखता हूँ, और आ गया हमारे पास मैक्सिमम। ये दो पॉइंट हमारे पास और भी ऐड हो गए विच आर इम्पोर्टेंट, ठीक है, minimum and maximum, centre, minimum and maximum, ये हमारे पास पॉइंट आ गए। अब आपको भी पता है कि जब हमारे पास मिनिमम और मैक्सिमम आ गया तो सिर्फ मिनिमम और मैक्सिमम की बेस पे हम कह देंगे कि ये स्प्रेड है, नहीं। क्यों? क्योंकि सेंट्रल टेंडेंसी में हमने बोला था मीन, मीडियन एंड मॉड, तीन किस्म की हमने चीज़ें बोली थी सेंट्रल टेंडेंसी के अंदर। अब वही चीज़ें हम देखेंगे स्प्रेड के अंदर, कौन कौन से नाम है चीज़ों के या टर्म्स के या की टर्म्स के जो हमें स्प्रेड को समझने में और भी हेल्प करते हैं। Let's dive into them. सबसे पहली है जी हमारे पास रेंज, रेंज ऑफ स्प्रेड या variability. रेंज क्या है, ठीक है। रेंज हमारे पास क्या होती है, मैक्सिमम वैल्यू, मिसाल के तौर पे मैक्स माइनस मिनिमम वैल्यू, ठीक है। यानी कि अगर हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू 200 है माइनस मिनिमम वैल्यू 100 है, तो ये हमारे पास रेंज होगी 100। This is how you can actually define range. Range is is equal to maximum minus minimum value. अब अगला जो हमारे पास कॉन्सेप्ट है that is called interquartile range, I Q R, ठीक है। इस कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये मिडल 50% ऑफ द डेटा को शो करता है, ठीक है। फिर थर्ड हमारे पास आ जाता है जनाब वेरिएंस, ठीक है, और ये हमारा spread around the mean check करता है। फिर हमारे पास फोर्थ आ जाता है स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। And then fifth one is standard error. ये पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको एक दफ़ा बता देता हूँ कि ये पॉइंट्स होते क्या हैं, फिर हम इनको डिटेल में देखेंगे। पहला है रेंज। रेंज का मतलब ये है कि मिनिमम से मैक्सिमम तक का डिस्टेंस जो है वो हम फाइंड कर रहे हैं, ठीक है। अब आपको भी पता है मिनिमम से मैक्सिमम का मतलब है हंड्रेड परसेंट डेटा इसके अंदर आ गया, यानी कि सारे का सारा डेटा आ गया। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारे पास डेटा है, यहाँ से मिनिमम है, ऐसे जाता जाता ये मैक्सिमम है, तो यहाँ से यहाँ तक सारा डेटा कंसीडर हो रहा है, ठीक है। So this is called range, यहाँ तक इसको कहते हैं रेंज। अब अगली चीज़ आती है इंटर क्वार्टाइल रेंज, I Q R. ये क्या करता है, ये आपका फिफ्टी परसेंट डेटा लेता है, इस साइड से भी काट देता है, इस साइड से भी काट देता है, सेंटर में जो फिफ्टी परसेंट डेटा है ये आई क्यू आर होता है, ठीक है। यानी कि अगर आप गौर करें, एक डेटा को चार हिस्सों में डिवाइड करें, अगर आपके पास एक डेटा है, <coughs> ये एक डेटा है, मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ डेटा को, और यहाँ पे हम अपना डेटा ड्रॉ करते हैं समथिंग लाइक दिस, ठीक है। ये बेसिकली प्लॉट होता है, फ्रीक्वेंसी टेबल होता है जो मैं बार बार ड्रॉ कर रहा हूँ, इसको फ्रीक्वेंसी टेबल बोलते हैं। तो आपका डेटा कितनी दफ़ा कोई आ रहा है। से फॉर एग्जांपल मेरे पास ये डेटा है, अब इसको मैं चार हिस्सों में डिवाइड करता हूँ। पहला हिस्सा यहाँ से यहाँ तक, दूसरा हिस्सा यहाँ से यहाँ तक, तीसरा हिस्सा यहाँ से यहाँ तक, और चौथा हिस्सा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, इन चार हिस्सों को जब हम डिवाइड कर लेते हैं ना डेटा को, चार हिस्सों में जब डिवाइड करते हैं, इसको बोलते हैं क्यू वन, इसको बोलते हैं क्यू टू, इसको बोलते हैं क्यू थ्री और इसको बोलते हैं क्यू फोर, ठीक है। अब क्यू वन और क्यू फोर हमने निकाल के जो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है ना, इसको बोलते हैं इंटर क्वार्टाइल रेंज, और इसको फिफ्टी परसेंट डेटा सेंटर वाला होता है ये आई क्यू आर। जब हम आई क्यू आर को स्टडी करते हैं तो ये हमें सिर्फ और सिर्फ करीबी स्प्रेड दिखा रहा होता है, ठीक है। और ये बहुत ज़रूरी होता है जब हम आई क्यू आर को स्टडी कर रहे होते हैं, इसके बेस पे हम आउटलायर्स या बाकी चीज़ें जो हैं उन्हें भी रिमूव करते हैं, एंड then we सी कि किस तरीके से जो हमारा डेटा है वो मूव कर रहा है इनटू डिफरेंट प्लेसेस, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ आ गई कि इंटर क्वार्टाइल रेंज क्या होती है और किस तरीके से हम उसको स्टडी करते हैं, ठीक हो गया, ओके। अब इंटर क्वार्टाइल रेंज के बाद आपके पास अगली चीज़ आ जाती है वेरिएंस, वेरिएंस भी हम स्टडी करेंगे आने वाले लेक्चर के अंदर, और फिर हम देखेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन, वो भी डेविएट करना एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ, फिर हम स्टैंडर्ड एरर देखेंगे। तो इसके साथ जो है हमारे पास variability का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, आपने एक काम करना है, वो काम ये है, पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो हम यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं, ओके, यहाँ पे मैं अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ। सबसे पहली चीज़, ये जो आपको मैं बार-बार प्लॉट बना के दिखा रहा हूँ ना, ये इस तरीके से बन रहे हैं, डी एफ के अंदर फेयर डॉट प्लॉट, ये आपके पास एक प्लॉट बन गया, ठीक है। ये इस तरीके से प्लॉट एक बना है फेयर का। लेकिन अगर हम इसको S N S dot hist plot और इसके अंदर D F comma X is equal to fare <clears throat> ये बनाएँ, तो ये वाला वो प्लॉट है जो मैं आपको बार-बार बना के दिखा रहा हूँ कि आपकी डिस्ट्रीब्यूशन अगर डेटा को हम ड्रॉ करते हैं तो क्या होता है। आपने देखा होगा कि अगर इसको गौर से देखें तो हमारे पास जो डेटा आ रहा है वो लेफ़्ट स्क्यूड है ज़्यादा। लेफ़्ट साइड पे आपके पास काउंट है, यानी कि फेयर जो दो पाउंड दिया वो कितने लोगों ने दिया, वो सबसे ज़्यादा है। So this is how you can have an idea कि किस तरीके से आपका डेटा डिस्ट्रीब्यूटेड है। अगर यहाँ पे एज लिखा जाए then you will have this kind of plot, ठीक है। अब अगर इसको मैं ऐसे बेल कर्व जो मैं बना रहा हूँ वो बेसिकली मैं इन, इनकी हाइट को शो कर रहा हूँ, ठीक है। So this is how you can make this plot. Second चीज़ ये है कि जब आपने स्टैंडर्ड डेविएशन या बाकी चीज़ें देखनी होती है, आप यहाँ पे डी एफ डॉट डिस्क्राइब का फंक्शन लगाते हैं। ये आ गया डी एफ डॉट डिस्क्राइब। अब जितने न्यूमेरिक वेरिएबल्स हैं ना, उनके आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी। सबसे पहले आ गया काउंट। काउंट का मतलब है कोई चीज़ कितनी दफ़ा वहाँ पे एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है, जो कॉलम है हमारे पास। मीन आ गया एवरेज, ये है स्टैंडर्ड डेविएशन जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, और ये हर एक की यानी कि हर न्यूमेरिक कॉलम की आपके पास वैल्यू आती है कि डेटा कितना फैला हुआ है, ठीक है। फिर ये मिनिमम है जिसकी मैंने बात की, ये मैक्सिमम है, और ये 25 से लेके मैक्सिमम तक ये आपके चार क्वार्टाइल हैं, ठीक है। और हम 50 से 75 तक का डेटा देखते हैं, यानी कि हमारा डेटा ये वाला जो होगा ये आई क्यू आर होगा। And we will see a lot of things related to these as well. लेकिन उससे पहले आप अगर codanics डॉट कॉम पे जाएं तो डे सिक्स के अंदर variability इन statistics, इस पे क्लिक करें, और इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने पूरे का पूरा हमारा ब्लॉग आ जाएगा, आर्टिकल आ जाएगा, जिसके अंदर हमने बताया हुआ है कि variability इन statistics क्या होती है। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि इस एक आर्टिकल को ज़रूर पढ़ें, क्योंकि इसमें मैंने हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे तरीके से बताया, variability क्या है, क्यों मैटर करती है, फिर कम्प्लीमेंटिंग सेंट्रल टेंडेंसी ये क्या होती है, फिर embracing the full spectrum of data, हमें पूरे के पूरे डेटा को एम्ब्रेस करना चाहिए, की मेजरमेंट कौन कौन सी है, रेंज क्या है, ठीक है। फिर रेंज की डेफिनेशन और फार्मूला, फिर रियल लाइफ एग्जांपल भी आपको बताई, बताई है। फिर इंटरक्वार्टाइल डेटा क्या होता है ये मैंने आपको बताया। यहाँ पे क्यू थ्री क्या होता है, क्यू वन क्या होता है, और बॉक्स प्लॉट के थ्रू इसको हम ड्रॉ कर सकते हैं, which we will see in upcoming lectures. Variance क्या होता है, ठीक है, उसका फॉर्मूला क्या है, ठीक है, और इसको पॉपुलेशन का वेरिएंस बोलते हैं, और ये सैम्पल वेरिएंस है, ठीक है। So we can have an idea कि कैसे कैलकुलेट किया जाता है वेरिएंस। फिर हमारे पास आगे चीज़ जो आएगी वो आएगी standard deviation. Standard deviation the square root of variance. जो वेरिएंस है ना, इसका अगर हम स्क्वायर रूट ले लें तो वो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन होती है, ठीक है, ये वाली चीज़। एंड देन अगर हम स्टैंडर्ड एरर देखें तो हम क्या करते हैं, standard error is the measure of precision of sample mean estimate of the population. Simply क्या करते हैं हम, <coughs> standard deviation divided by square root या, अ, न, अ, root of under root of number of values. तो इस तरीके से हमारे पास इसकी इंटरप्रिटेशन आ जाएगी। देन विजुलाइज कैसे करते हैं वो सारी चीज़ें एग्जाम्पल मैंने बताई हैं, हिस्टोग्राम जो हम ड्रॉ करते हैं variability को चेक करने के लिए, और बाकी डिफरेंट किस्म के टूल्स जो यूज़ करते हैं वो यहाँ पे है। एंड देन बॉक्स प्लॉट, और फिर एट द एंड आपको कोड मैंने बताया हुआ है कि डेटा किस तरीके से आप शो कर सकते हैं, और आपके पास पूरे का पूरा इस तरीके से इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ जाएगी। So I would, I am, I am hopeful कि आप इसको रीड आउट करेंगे। मैं इसका लिंक जो है वो भी आपको दे देता हूँ ताकि आप लोग इसको अच्छे से पढ़ लें। एंड देन आपको variability का अगर कॉन्सेप्ट समझ आ गया तो आपको statistics तकरीबन तकरीबन 20 से 25% आज समझ आ जाएगी, because the thing is this is very important whenever you deal with these kind of data sets, तो आपको variability को बहुत अच्छे से देखना होता है, ठीक है। अगर आपने पहले से ये आर्टिकल पढ़ा हुआ है दैट्स गुड, अगर नहीं पढ़ा हुआ तो please, um, have a look into that. और इंशाल्लाह कल हम दोबारा से आगे मूव करेंगे और variability के साथ साथ डिफरेंट किस्म की वेरिएंस को हम अच्छे से पढ़ेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन को अच्छे से पढ़ेंगे, स्टैंडर्ड एरर को अच्छे से पढ़ेंगे, और ये इन चीज़ों का क्या मतलब है, क्यों ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें भी हम देखेंगे। ठीक हो गया।